साथियों नमस्कार। बहुत सारे पशुपालक भाइयों का, बहुत सारे लोगों का कमेंट आ रहा था कि हमारी जो गाय या फिर भैंस होती है वो पिछले कई दिनों से खड़ी नहीं हो पा रही है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम पशुपालक भाइयों को आ रही है। तो ऐसा ही केस आज आप अपनी मोबाइल स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं। ये जो देख रहे हैं आप भैंस, ये पिछले कुछ दिनों से खड़ी नहीं हो पा रही है, खाना पीना कम कर दिया है, नहीं खा पा रही है, इसी तरह से लेटी हुई है, गिरी हुई है, खड़े होने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत कर रही है, नहीं हो पा रही है। तो ये वीडियो हमको भेजा था व्हाट्सएप पे एक पशुपालक भाई ने। टेम्परेचर इसका नॉर्मल है, ठीक है, कहीं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अचानक से इसने इस तरह की हरकत करना शुरू कर दी, अचानक से बैठ गई, फिर धीरे से इस तरह लिटा कर गिरी हुई है। बाकी टेम्परेचर इसका नॉर्मल है। तो इसके बारे में दोस्तों आज हम आपको पूरा डिटेल से बताएंगे कि आखिर इस भैंस को हुआ क्या है, कैसे हमने इसका डायग्नोस किया, कौन-कौन से हमने इसमें इंजेक्शन दिए, ट्रीटमेंट की, और ऐसा ही ट्रीटमेंट आप पशु चिकित्सक की सहायता से इंजेक्शन लगाने के बाद आप इस भैंस का रिज़ल्ट देखेंगे तो ये भैंस सिर्फ एक दिन की ट्रीटमेंट के बाद ही खड़ी हो गई। ये आप देख सकते हैं मोबाइल के ऊपर, ये वही भैंस है जो कि खड़ी होने में दिक्कत कर रही थी, जो कि ज़मीन पर गिरी हुई थी। तो जब हमने पशुपालक भाई को ट्रीटमेंट बताया, उन्होंने ट्रीटमेंट कराया और ट्रीटमेंट का असर होने के बाद ये अगले दिन का ही वीडियो उन्होंने हमें भेज दिया। काफ़ी शुक्रिया उन्होंने हमारा किया। व्हाट्सएप पे ही मैंने उनको ट्रीटमेंट बताया था और ट्रीटमेंट जो है उन्होंने नज़दीकी के पशु चिकित्सक के दिलाया था। तो वो ट्रीटमेंट देने के बाद भैंस में एक दिन के बाद ही असर होना शुरू हो गया था। भैंस जुगाली भी कर रही है, खड़ी भी हो गई है, कहीं कोई दिक्कत वाली बात इसमें नहीं है। ये वही भैंस है जो कि पिछले कल गिरी हुई थी ज़मीन के ऊपर। तो आखिर हमने इसको ऐसा क्या ट्रीटमेंट दिया कि ये भैंस खड़ी हो गई, और ये केस किस बात का था, किस चीज़ का था, कैसे हमने जो है इस केस को डायग्नोस किया था। तो ये जो एक एक चीज़ है वो मैं आपको एक एक करके इस वीडियो में बताऊंगा, हर एक चीज़ बताऊंगा। बहुत सारे पशुपालक भाइयों को दिक्कत आ रही है, उनकी जो गाय भैंस है वो 10 या 15 दिनों से बैठी हुई है, खड़ी नहीं हो पा रही है। तो दोस्तों इसमें ना तो कैल्शियम की डेफिशिएंसी थी, ठीक है ना इसी में किसी तरह की खाने पीने की वजह से इस तरह की दिक्कत हुई थी। ये जो भैंस है इसमें हो गई थी आयरन डेफिशिएंसी, यानी कि भैंस की जब आप हालत देखिए गाइस कितनी ज़्यादा ये कमज़ोर हो गई थी। देखिए आप किस तरह से आप देख रहे हैं स्क्रीन पर कितनी ज़्यादा कमज़ोर है, weakness इसमें आ गई है, यानी कि ये भैंस जो है ये एनीमिक है, Anaemia इसको हो गया है। ये तब होता है जब हम पशु की डिवर्मिंग नहीं कराते हैं, पशु को एंडो और एक्टो जो पैरासाइट्स होते हैं वो हमारी जो गाय या फिर भैंस को प्रभावित करते हैं, तो तब जो है ये आयरन डेफिशिएंसी हो जाती है। और जो इसमें आप देख रहे हैं इस एनीमिक है भैंस, जिस वजह से शरीर काम करना बंद कर देता है, खून की कमी हो जाती है, तो फिर इस तरह से सारे सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। तो अब हम इसमें एक एक करके ट्रीटमेंट की बात करेंगे, कौन-कौन से इंजेक्शन दिए और कितने दिनों का इसमें ट्रीटमेंट किया गया। सो गाइस, जो मैंने इनको पहला इंजेक्शन बताया था वो है हमारा माइफेक्स का, जिसमें कि कैल्शियम मैग्नीशियम बोरोग्लूकोनेट का ये इंजेक्शन होता है। ये जो इंजेक्शन है ये जादुई प्रभाव करता है। इस तरह के जो केस होते हैं, चाहे कोई सी भी डेफिशिएंसी हो, कैल्शियम की हो, आयरन की हो या किसी भी तरह की डेफिशिएंसी हो, तो माइफैक्स हमें उपयोग में ज़रूर लाना है। साढ़े चार सौ एम एल की ये वायल थी, ये आप पूरी शीशी देख रहे हैं बॉटल। तो ये हमने इंट्रावेनस रूट के द्वारा इन्हें चढ़ाने के लिए कहा था। अगर एक दिन से असर नहीं होता तो फिर से दूसरे दिन ट्राई करना था। इसके साथ ही जो डी एन एस आता है, डेक्सट्रोज नॉर्मल सेलाइन, ये भी हमने कहा था कि आप इसको इंट्रावेनस दीजिए, पाँच से सात बोतल। और इसी के साथ ही नॉर्मल सेलाइन आता है, एन एस आता है, ये भी साथ में देना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी था। तो ये भी छः से सात लीटर इसको देना था, क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा कंडीशन ख़राब थी। तो ये जो इंजेक्शन थे ये इंट्रावेनस रूट से देने थे और ये सारी जो ट्रीटमेंट है ये मैंने इनको देने के लिए कहा था और तीन दिन तक हमें इस ट्रीटमेंट को ट्राई करना था, लेकिन एक दिन में ही ट्रीटमेंट देने के बाद इसमें असर होना शुरू हो गया। और इसके अलावा जो ट्राइबिवेट इंजेक्शन आता है वो भी हमने इस भैंस को दिया था, वो इंट्रावेनस देने को कहा था, बीस एम एल इंट्रावेनस ट्राइबिवेट इंजेक्शन। इसी के साथ ही ये जो ट्रीटमेंट है ये इन्होंने एक दिन के ट्रीटमेंट से ही असर देखना शुरू हो गया था। जो दूसरा इंजेक्शन हमने उपयोग में लाया था वो न्यूरोकाइंड का जो इंजेक्शन आता है, न्यूरोक्सिन एम वेट के नाम से इंजेक्शन आता है। इस इंजेक्शन को भी इंट्रावेनस रूट के द्वारा, आईवी रूट के द्वारा जो बॉटल्स आती हैं उनमें मिलाकर, जो नॉर्मल सैलाइन की बोतल आती है, डीएनएस आती है, उसके साथ मिलाकर आईवी रूट के द्वारा ही इन इंजेक्शन को उपयोग में लाया गया था। तो इसके अलावा जो इंजेक्शन हमने उपयोग में लाया था वो यहाँ पर उपयोग में लाया था कैल्शियम का, कैलबीडी के नाम से भी आता है ये। तो इसमें ये कैल्शियम का इंजेक्शन है, बहुत अच्छा इसका रिज़ल्ट है और ये भी जो आईवी रूट से ही देना था। आईवी से क्या होता है कि एकदम से इंजेक्शन काम करना शुरू कर देते हैं। उसके बाद एविल पंद्रह एम एल एविल दिया था इंट्रामस्कुलर रूट से, कहा था इनको देने के लिए, इंट्रावेनस रूट के द्वारा भी ठीक है। इसके बाद ये जो भैंस है वो आपने वीडियो देखी इसकी, पशुपालक भाई ने काफ़ी ज़्यादा शुक्रिया किया। व्हाट्सएप पे हमने, उन्होंने अगले दिन ही हमें वीडियो को भेज दिया था। तो वीडियो थोड़ा सा पुराना है। तो ये जो भैंस है इसकी हालत काफ़ी ज़्यादा ख़राब थी। तो जब ये खड़ी हो गई उसके बाद मैंने इनको रिकमेंड किया था कि आप डिवर्मिंग कराएं भैंस की, फेनबेंडाजोल से आप डिवर्मिंग कराएं। डिवर्मिंग कराना पशु में ज़रूरी होता है, नहीं तो फिर इस तरह की हालत हो जाती है और फिर पशुओं में एनीमिक हो जाती है और आयरन डेफिशिएंसी हो जाती है। इसके साथ ही आयरन डेफिशिएंसी को दूर करने के लिए फेरिटास का इंजेक्शन इंट्रामस्कुलर रूट के द्वारा मैंने इनको रिकमेंड किया था कि जब भैंस ठीक हो जाए, खड़ी हो जाए, तो ये जो है पैंतालीस किलो पर एक एम एल लगता है, तो इस भैंस को सात से आठ एम एल इंट्रामस्कुलर डीप लगाएंगे। तो ये हम रिकमेंड की थी ट्रीटमेंट और रिज़ल्ट आप देख सकते हैं। तो इस तरह से फील्ड में अगर आपको कभी केस मिलता है तो आप अच्छी तरह से डायग्नोस करके पूरा जब सही ट्रीटमेंट करेंगे तो सही तरह से आपको रिज़ल्ट जो है देखने को मिल जाए।